ओम शांति। 21 नवंबर 2023 की मुरली। आज की मुरली है मन मना भव मध्याजी भव होकर रहना, और साथ ही शिव बाबा को प्रत्यक्ष करने के लिए एक नशा चढ़ा कर रखना। इस ईश्वरीय पढ़ाई की विचित्रता, बैज की वैल्यू, मन की चंचलता समाप्त करने का फॉर्मूला और मीठी जगदम्बा माँ के मधुर बोल। बाबा के महावाक्य समझ पाने के लिए बुद्धि को शुद्ध करते हैं और बुद्धि की शुद्धि आत्मस्मृति और परमात्मा स्मृति से होती है। तो चलिए भीतर की ओर अपना ज्योति बिंदु स्वरूप देखें। मैं अमर ज्योति बिंदु आत्मा हूँ, पूरी देह को प्रकाशित करती हूँ, अमर हूँ, अविनाशी हूँ, देह में प्रवेश हुई हूँ, वापस निकल अपने घर लौट जाने के लिए। इसके लिए मुझे पावन बनाने आए हैं मेरे प्यारे परम पिता शिव बाबा। ब्रह्मा तन में प्रवेश हुए हैं, उनके मुखारविंद से सतज्ञान देते हैं, जिससे मैं आत्मा योगी बन पावन हो जाऊं। तो आज बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, सेकंड में मुक्ति और जीवन मुक्ति प्राप्त करने के लिए मन मना भव, मध्याजी भव। मन बाबा में टिकाना, ये है मन मना भव। और सतयुग की स्मृतियां दोहराना, ये है मध्याजी भव। तो जब मन बाबा में और स्वर्ग की दुनिया में लगता है तो इस कलयुगी दुख और पाप से मुक्त हो जाता है। इसलिए कहा, सेकंड में मुक्ति और जीवन मुक्ति प्राप्त करने के लिए मन मना भव, मध्याजी भव। बाप को यथार्थ पहचान कर याद करो और सबको बाप का परिचय दो।
और आज बाबा हमें बाबा को शो करने के लिए विधि बता रहे हैं कि बच्चे नशा हो कि हम अभी भगवान के बच्चे बने हैं, वह हमें पढ़ा रहे हैं, हमें ही सब मनुष्य मात्र को रास्ता बताना है। हम अभी संगम युग पर हैं, हमें अपनी रॉयल चलन से बाबा का नाम रोशन करना है। बाप की और श्री कृष्ण की महिमा सबको सुनानी है। तो हमारा आंतरिक नशा कि हम भगवान के बच्चे हैं, वो हमें पढ़ा रहे हैं, इससे बहुत स्ट्रांग ऑरा बनता है, जिसका पवित्र शक्तिशाली वाइब्रेशन चारों ओर फैलता है। इसी से ही अन्य आत्माएं समझ पाएंगी इन्हें कौन मिला है, और हमारी चलन बहुत डिवाइन वैल्यूज से रॉयल हो जाएगी। तो ऐसे आंतरिक नशे में स्थित होकर फिर किसी को बाबा का परिचय देंगे तो उन्हें ठीक समझ आएगा और शक्ति भी मिलेगी, जिससे बाबा को हम शो कर पाएंगे। और अब हम सुनते हैं प्यारे बाबा के कर्तव्य। तो गीता में है श्रीमद् भगवानो वाच, तो श्री अर्थात श्रेष्ठ, तो श्रेष्ठ से श्रेष्ठ तो निराकार परम पिता परमात्मा को ही कहेंगे। उनके लिए ही कहते हैं त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव। उनको परम पिता परमात्मा शिव कहते हैं, क्योंकि वह जन्म मरण में नहीं आते हैं, वह पतित पावन हैं, लिबरेटर और गाइड हैं। तो इस कलयुगी दुनिया से लिबरेट कर हमें गाइड बन करके ऐसे साथ उड़ा के ले जाएंगे जैसे इकट्ठा मच्छरों का झुंड उड़ता हो। तो ऐसे ही सब आत्माएं शरीर छोड़कर मच्छरों के झुंड के माफिक बाबा के पीछे ज्योतियां उड़ेंगी। तो बाबा कह रहे हैं मैं ही पुरुषोत्तम संगम युग पर आकर ब्रह्मा तन द्वारा अनेक अधर्मों का विनाश कराए एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की पुनर्स्थापना कराता हूँ।
भगवान उवाच, सब मनुष्य मात्र का मैं उद्धार करता हूँ और मनुष्य उस बेहद के पिता को न जानने के कारण ऑर्फन दुखी हुए हैं। तो अब बाप कहते हैं, मेरे बनो, मुझे याद करो और सेकंड में मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा लो। तो वो सेकंड है राइट अंडरस्टैंडिंग का, उस परम पिता की प्राप्ति के खुशी और नशे का, जिसमें हम आत्मा अनुभूति, परमात्मा अनुभूति करके अपने जीवन को दुख और पाप से मुक्त कर लेते हैं। और अब प्यारे बाबा हमें रूहानी यात्रा का महत्व समझा रहे हैं कि एक है जिस्मानी यात्रा, दूसरी होती है रूहानी यात्रा। तो बाप समझाते हैं, तुम आधा कल्प जिस्मानी यात्राएं करते करते थक गए हो, अब पुरुषोत्तम संगम युग पर तुम्हें स्पिरिचुअल फादर मुक्ति, जीवन मुक्ति की यात्रा सिखलाते हैं। कहते हैं, बच्चे अब बेहद का संन्यास करो। अब ये बेहद का संन्यास क्या होता है? देह सहित देह के सब संबंधों को भूलो, अपने को आत्मा समझो, मन मना भव, मन मुझ में लगा दो और मध्य जी भव या अपनी सतयुगी विरासत को याद करो तो अंतमति सोगति हो जाएगी। फिर इस रूहानी यात्रा के लिए बाबा कह रहे हैं, बच्चे तुम्हें याद करने की आदत डालनी, बुद्धि में रखना है कि हम निराकारी दुनिया के रहने वाले। क्या रखना है बुद्धि में? निराकारी दुनिया को। वो दृश्य देखते रहना कि हम वहीं थे, वहां से नीचे आए हैं, वो हमारा होम टाउन है, फिर वापस जाना है। परमधाम से यहाँ आकर पाठ बजाते हैं, नीचे आकर देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र बनते हैं और अभी फिर से शूद्र से ब्राह्मण बने हैं। ये कर्म के अनुसार, पवित्रता के अनुसार आत्मा की कैटेगरी बनती जाती है।
अभी फिर से हमें ब्राह्मण से देवता बनना है, ये भूलना नहीं है। अगर ये भूलते हैं तो पाँव पीछे हट जाते हैं, फिर प्योरिफिकेशन की यात्रा हम ठीक से नहीं कर पाते हैं, फिर दुनियावी बातों में बुद्धि लग जाती है, मुरली आदि भी याद नहीं रहती, याद की यात्रा डिफिकल्ट भासने लगती है। तो ये स्मृतियों की यात्रा है जो बार बार दोहराते रहना है। और अब प्यारे बाबा हमें ईश्वरीय पढ़ाई की विचित्रता समझा रहे हैं कि बच्चे तुम्हें स्वयं निराकार ऊंच ते ऊंच बाप बैठ इस पाठशाला में राजयोग की पढ़ाई पढ़ाते हैं। तुम ज्ञान और योग से रिफ्रेश हो जाते हो। बाकी कोई भी पाठशाला में युद्ध का मैदान नहीं होता है। यहाँ माया रावण के साथ युद्ध भी है, कोई फिजिकल लड़ाई नहीं है, लेकिन ये योग एक आंतरिक यात्रा भी है और विकारों के साथ युद्ध भी है। तो तुम्हें राजयोग द्वारा इस माया पर जीत पानी है। माया जीते जगत जीत बन जाना है, परंतु माया बड़ी प्रबल है, बहुतों को तूफान में लाती है। गायन भी है, आश्चर्यवत सुनंती कथंती भागंती हो जाते हैं। बहुतों से ये रूहानी यात्रा निरंतर नहीं की जाती है तो भाग जाते हैं। तो माया से मरकर फिर वापस ईश्वर का बनते हैं, फिर कभी ईश्वर का हाथ छोड़ माया का बन जाते हैं। तो बाबा समझा रहे हैं, बच्चे माया से डरना नहीं है, आखिरीन जीत तुम्हारी होनी है। ये मेंटल वीकनेसेस हैं जिनसे लड़कर जीतना है। तुम जब बाप के बने हो तो पक्का बनना चाहिए। इस ईश्वरीय knowledge से ही तुम सोलह कला संपूर्ण और संपूर्ण निर्विकारी बन जाएंगे। इसलिए इस पढ़ाई को जारी रखना है, बीच में थक कर छोड़ना नहीं है। और इस पढ़ाई में एक महत्वपूर्ण चीज बाबा हमें देते हैं, हमारा बैज।
ये बैज हमें हमारा लक्ष्य बताता रहता है कि हमें ऐसा नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनना है, तो इसे लगा कर रखना है। बाबा कहते कई बच्चों को बैज लगाने में लज्जा आती है, ये भी देह अभिमान है। तुम बच्चों को इसमें डरना नहीं है, तुम्हें सबको सत्य बाप का परिचय देना है और सबको बताना है कि सृष्टि चक्र को समझने से तुम स्वर्गवासी बन जाएंगे। तो तुम बच्चों को समझाने का भी बड़ा नशा होना चाहिए। तुम अभी बेहद के बाबा का शो करते हो। तो बाबा ने इस पढ़ाई के द्वारा एक यज्ञ रचा है जिसको रुद्र ज्ञान यज्ञ कहते हैं। रुद्र निराकार शिव ने ज्ञान का यज्ञ रचा है जिसमें लगन की अग्नि, विकारों की आहुति है। तो रुद्र भगवानुवाच, ये निराकार परम पिता परमात्मा का अविनाशी रुद्र ज्ञान यज्ञ है जिसमें हमें अपने विकारों की आहुति देनी है और उस आहुति से युग बदल जाएगा, यानी पुरानी दुनिया की भी आहुति हो जाएगी, पुरानी दुनिया का विनाश हो, नई दुनिया स्थापन हो जाएगी। अब इसमें हमें डरना नहीं है, तुरंत विकारों की आहुति देकर बाबा के कार्य को संपन्न करना। अब हम लेंगे प्यारे बाबा से आज का विशेष वरदान। वरदाता को याद करेंगे। वरदाता सर्वशक्तिमान निराकार महाज्योति बिंदु ब्रह्मा तन से मुझे निहारते हुए उनकी शक्तियां मुझ पर फोकस्ड है, मेरे अंदर समा रही हैं। वरदान मिल रहा है। बच्चे मनसा और वाचा के मेल द्वारा जादू मंत्र करने वाले नवीनता और विशेषता संपन्न भव। तो मनसा और वाचा दोनों का मिलन जादू मंत्र का काम करता है, यानी जो बोल रहे हैं उसके साथ साथ मन से शक्तिशाली रूप से किरणें और दुआएं देते रहें। अगर ये साथ साथ चलता रहा तो इससे संगठन की छोटी छोटी बातें ऐसे समाप्त हो जाएंगी जो आप सोचेंगे कि ये तो जादू हो गया, मनसा शुभ भावना व शुभ दुआएं देने में बिजी हो तो मन की हलचल समाप्त हो जाएगी। पुरुषार्थ से कभी दिल शिकस्त नहीं होंगे, संगठन में कभी घबराएंगे नहीं। तो मनसा वाचा की सम्मिलित सेवा से विहंग मार्ग की सेवा का प्रभाव दिखेगा, यानी फ्लाइंग स्पीड से सेवा हो जाएगी। अब सेवा में इसी नियमता की विशेषता से संपन्न बनो तो 9 लाख प्रजा सहज तैयार हो जाएगी। तो हमें क्या स्पेशलिटी यूज करनी है सेवा में? वाचा सेवा करते हुए मनसा को भी शक्तिशाली दुआएं और लाइट देने में बिजी रखना है तो वो प्रभावशाली हो जाएगा। आज का स्लोगन, बुद्धि यथार्थ निर्णय तब देगी जब पूरे पूरे वाइसलेस बनेंगे। तो अटेंशन और चेकिंग वाइसलेस बनने पर, ताकि निर्णय शक्ति यथार्थ हो जाए। अब सुनते हैं मातेश्वरी जी की मधुर वाणी, जिसमें मुख्यतः मम्मा कह रहे हैं, कलयुगी असार संसार से सतयुगी सार वाली दुनिया में ले चलना किसका काम है? तो हम जानते हैं एक बाबा का काम है। तो कलयुगी संसार को असार संसार क्यों कहते हैं? क्योंकि इस दुनिया में कोई सार नहीं है। माना इस सृष्टि में पांच भूतों की प्रवेशता होने कारण कोई भी वस्तु में वो ताकत नहीं रही, अर्थात सुख शांति पवित्रता नहीं रही है जो इस सृष्टि पर कोई समय थी। फिर इस सृष्टि को भय का सागर अथवा कर्म बंधन का सागर भी कहते हैं। मनुष्य दुखी हो पुकारते हैं, परमात्मा हमको भव सागर से पार करो। तो इससे सिद्ध है कि जरूर कोई अभय अथवा निर्भयता का भी संसार है जिसमें चलना चाहते हैं। इसलिए इस संसार को पाप का सागर कहते हैं, जिससे पार कर पुण्य आत्मा वाली दुनिया में चलना चाहते हैं। तो दुनियाएं दो हैं, एक सतयुगी सार वाली दुनिया, दूसरी है कलयुगी असार वाली दुनिया। दोनों दुनियाएं इस सृष्टि पर होती हैं, पर ले चलने वाला एक शिव बाबा सभी का पिता आ गया है। तो उनका हाथ पकड़ हम चलेंगे इस पार से उस पार।
आज के महावाक्यों से हम होमवर्क ले लेते हैं कि हमें बुद्धि से बेहद का संन्यास करना है। केवल दुनिया नहीं छोड़नी है, लेकिन दुनिया में रहते विकार और पाप छोड़ देने हैं और रूहानी यात्रा में रहने की आदत डालनी है, स्मृतियां जागृत रखनी है और सदा ईश्वरीय नशे में रहकर सबको बाप का सत्य परिचय देना है। याद रखना है हम किसके बच्चे हैं, कौन हमें पढ़ा रहा है। नशे में फिर मनसा की ताकत साथ मिलाते हुए वाणी से सबको परमात्मा पहचान बतानी और मन की हलचल को समाप्त करने के लिए सदा शुभ दुआएं देने में बिजी रहना और अपनी निर्णय शक्ति को यथार्थ बनाने के लिए बुद्धि को निर्विकारी रखने की आदत डालनी है। माया के तूफानों से घबराना नहीं, ईश्वरीय पढ़ाई अच्छी रीति पढ़नी है। बुद्धि को निर्विकारी बनाने के लिए बाबा के निराकारी स्वरूप पर बार बार एकाग्र करते रहें। निराकार ज्योति बिंदु बाबा, उनकी संतान में निराकार आत्मा, उनके दिव्य प्रकाश को अंदर समाती हूँ, चारों ओर फैलाती हूँ। यह अंतर की आंख से बार बार देखते रहें। ओम शांति।